हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको class12 सब्जेक्ट इंग्लिश की जो बुक है flamingo, उसका चैप्टर नंबर 5 indigo, लुइस फिशर द्वारा लिखा हुआ, उसकी समरी कराने जा रहा हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमारे पास बुक है अभी flamingo की class12 की। ठीक है, उसमें ये चैप्टर देखिए, indigo चैप्टर पाँच, नंबर 5, ये चैप्टर आपने पढ़ लिया होगा। मैं आपको इसकी थ्योरी कराता हूँ अभी, इसकी समरी आपको समझाता हूँ। ठीक है जी। सो समरी में सबसे पहले शुरू करते हैं इंग्लिश में, और मैं इसको साथ के साथ हिंदी में भी ट्रांसलेट करता जाऊँगा। Okay, so in December 1916 Gandhi went to Lucknow to attend the annual convention of the Indian National Congress. दिसंबर 1916 में गांधी गए थे लखनऊ में, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का वार्षिक कन्वेंशन होना था, उनका समारोह होना था, वहाँ गए थे। उसमें लगभग there were 2301 delegates and many visitors. उसमें 2301 डेलीगेट्स आए हुए थे जो कि कांग्रेस पार्टी के थे, और बहुत सारे विजिटर्स थे। अब पीजेंट फ्रॉम चंपारण राजकुमार शुक्ला, एक किसान जो कि चंपारण से था जिसका नाम राजकुमार शुक्ला था, asked Gandhi to visit his district, और उसने गांधी को कहा कि आप हमारे डिस्ट्रिक्ट में ज़रूर आइए। शुक्ला फॉलोड गांधी, शुक्ला ने गांधी का पीछा किया, मतलब उनके पीछे पीछे चले। वेर एवर ही वेंट, जहाँ भी वो जाते गए। In 1917 Gandhi and Shukla boarded a train for Patna, उन्होंने पटना के लिए एक ट्रेन पकड़ी। Shukla led Gandhi to the house of the lawyer named Rajendra Prasad. Shukla उस गांधी को उस एक वकील के घर ले गए जिनका नाम राजेंद्र प्रसाद था। They couldn't see him, वो उनसे मिल नहीं पाए, as he was out of town, क्योंकि वो टाउन से बाहर थे। ठीक है जी, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले पैराग्राफ में। Gandhi decided to go to the Muzaffarpur to obtain complete information about the conditions in the Champaran. तो गांधी ने डिसाइड किया कि वो मुजफ्फर, पहले मुजफ्फरपुर जाएँगे, मुजफ्फरपुर जाएँगे टू ऑब्टेन कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए क्या सिचुएशन कंडीशंस हैं, क्या सिचुएशंस हैं चंपारण डिस्ट्रिक्ट की। He reached Muzaffarpur by train at midnight of 15 April 1917। वो मुजफ्फरपुर पहुंचे ट्रेन के द्वारा आधी रात को 15 अप्रैल 1917 को। ठीक है, professor J B Kripalani received him on at the station. Professor J B Kripalani ने उनको, अ, स्टेशन पे उनका स्वागत किया, उनको लेने आए। Gandhi stayed there for 2 days. Gandhi वहाँ पे 2 दिन के लिए रुके। The news of Gandhi's arrival and the return of his mission spread quickly through Muzaffarnagar, sorry Muzaffarpur and to Champaran. Gandhi ji के वहाँ आने का और वो किस मिशन पे वहाँ आए हैं, बहुत जल्दी वहाँ पे मुजफ्फरपुर में और चंपारण में ये फैल गया। Share croppers from Champaran began arriving there. फसल बोने वाले लोग वहाँ पे आने शुरू हो गए। Muzaffarpur lawyer briefed Gandhi about the court cases. Muzaffarpur में जितने भी वकील थे सभी ने गांधी को वहाँ चल रहे केसेस के बारे में अवगत कराया।
He cheated the lawyer for collecting big fees from the share croppers. उन्होंने वकीलों को किसानों से ज़्यादा फीस लेने के लिए डांटा, उसको मना किया कि वो इनसे ज़्यादा फीस ना चार्ज करें। He thought that law courts were useless for the for the crushed and the fear stricken peasants. वो कहते हैं कि फिर लॉ कोर्ट्स का कोई फ़ायदा नहीं है जब कमज़ोर या डरे हुए किसान वहाँ पर नहीं पहुँच पाए। The real relief for them was to be free from fear. The real relief, असली उनको मुआवजा या असली उनको सहारा या आराम सहूलियत तब मिलेगी जब वो बिना डर के वहाँ पे जा पाएँगे, ठीक है। Then Gandhi arrived in Champaran. Gandhi Champaran पे पहुँचे। He began by trying to get the fact from the secretary of the British Landlords Association. He began to try to get, उन्होंने, अ, सारी जानकारी प्राप्त की secretary of the British Lords Association में से, लैंडलॉर्ड एसोसिएशन में से। He refuse to give information to the outsider. वहाँ पे उनको इन्फॉर्मेशन आउटसाइडर्स को देने को मना किया गया। Gandhi said that he was not an outsider. Gandhi ने कहा कि वो कोई बाहरी व्यक्ति नहीं है। Next Gandhi called on the British officials commissioner to the Tirhut division. उन्होंने फिर British commissioner official, official commissioner से बात की, ठीक है। The commissioner started bullying Gandhi and advise him to leave Tirhut. Commissioner ने गांधी को धमकाना शुरू किया और उनको बोला कि आप यहाँ से चले जाएँ तिरहट से। Instead of leaving the area Gandhi went to Motihari. उन्होंने वो एरिया छोड़ने की बजाय, वो जगह छोड़ने की बजाय वो मोतिहारी चले गए, द कैपिटल ऑफ चंपारण, जो कि कैपिटल थी चंपारण की। सेवरल लॉयर्स अकम्पनीड हिम, बहुत सारे वकीलों ने वो, वो भी उनके साथ गए। A large crowd of people greeted Gandhi at the railway station. बहुत सारे लोगों ने रेलवे स्टेशन पे गांधी का स्वागत किया। It was beginning of their liberation from the fear of the British. और ये उनकी शुरुआत थी डर से, जो गा-, ब्रिटिश गवर्नमेंट के डर से मुक्ति प्राप्त करने की, आज़ाद होने की। ओके, चलिए अब अगला पैराग्राफ पढ़ रहे हैं। A peasant had been maltreated in a nearby village. एक किसान को पास के गाँव में बहुत ही बुरी तरह उसके साथ ट्रीट, ट्रीट किया गया, उसको बड़ा गंदा व्यवहार किया गया। The next morning Gandhi started out on the back of an elephant. अगले दिन गांधी एक हाथी की पीठ पे बैठ के वहाँ गए। Soon he was stopped by the police superintendent messenger. और जल्दी ही उनको वहाँ सुपरिटेंडेंट मैसेंजर ने रोक लिया। And ordered him to return to the town in his carriage. और कहा कि आप मेरी गाड़ी में बैठ के टाउन में वापस आ जाइए। गांधी कंपाइल्ड, गांधी मान गए। The messenger drop Gandhi home. Messenger ने गांधी को घर तक पहुँचा दिया। Then he served him with an official notice to quit Champaran at once. और फिर उसने गांधी को, गांधी जी को नोटिस दिया कि आपको चंपारण इसी वक्त छोड़ना पड़ेगा। Gandhi signed the receipt. Gandhi ने वो रसीट साइन की।
For the notice and wrote on that that he would disobey the order, और कहा कि और लिख दिया कि मैं ये बात नहीं मानूँगा। Gandhi received the summon to appear in the court next day, और गांधी ने कोर्ट में अपेयर होने के लिए समन ले लिया कि हाँ मैं कोर्ट में जाऊँगा पर मैं यहाँ से वापस नहीं जाऊँगा, आप मुझे कल गिरफ्तार चाहे कर लेना। At night Gandhi telegraph Rajendra Prasad, रात को गांधी जी ने राजेंद्र प्रसाद को टेलीग्राफ भेजा। Sent instructions to the ashram, अपने आश्रम को हिदायतें भेजी। And wired a full report to the viceroy, और वाइसराय को पूरी जानकारी दी। Thousands of peasants gathered around the court house, हजारों जो किसान थे वो कोर्ट हाउस के बाहर जमा हो गए। द ऑफिशियल्स फेल्ट पावरलेस, जो ऑफिशियल थे वो पावरलेस फील कर रहे थे, असहाय फील कर रहे थे। Authorities wish to consult their superior, authorities अपने सुपीरियर से कंसल्ट करना चाहते थे, उनसे विचार विमर्श करना चाहते थे अपने से जो ऊपर ओहदे पे थे लोग। Gandhi protested against the delay, Gandhi ने कहा कि ये डिले कर रहे हो आप, देर करने के लिए उन्होंने उसको मना किया और उसका विद्रोह विरोध किया कि आप इतनी देर क्यों कर रहे हैं। The magistrate announce magistrate announce that he would pronounce sentence after two year two hour recess. तो मैजिस्ट्रेट ने, जो वकील वहाँ पे जज थे, उन्होंने कहा कि वो अपनी स, जो आपकी सज़ा है वो दो घंटे के बाद सुनाएँगे। He asked Gandhi to furnish bail for those one twenty one twenty minutes. Gandhi ने कहा कि आप बेल भर दीजिए 120 मिनट के लिए। गांधी रिफ्यूज, गांधी ने कहा क्यों, मैं नहीं मानता, मैं नहीं बेल दूँगा। The the जज released him with without bail, तो गांधी ने उसको बिना बेल के ही छोड़ दिया। गांधी सॉरी वकील ने गांधी जी को बिना बेल दिए ही छोड़ दिया। The court started again, court दोबारा शुरू हुआ। The court started again after a break, एक ब्रेक के बाद दोबारा स्टार्ट हुआ। द जज said he would not be deliver the judgment for several days. Gandhi वकील ने सॉरी उस जज ने गांधी जी को बोला कि वो अगले कुछ दिन तक फैसला नहीं सुना सकते। He allowed Gandhi to remain at liberty, और कहा कि वो कुछ दिनों तक आज़ादी से रह सकते। गांधी को छोड़ दिया एक मत, एक तरह से मतलब। तो अब क्या हुआ, Gandhi asked the prominent lawyers about the injustice to the share croppers. Gandhi ji ने जो मेन मुख्य वहाँ पे वकील थे उनको कहा कि जो उनके साथ शेयर क्रॉपर मतलब जो किसान खेती करने वाले किसानों के साथ अन्याय हो रहा है उसके बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए। दे कंसल्टेड अमंग देमसेल्फ, उन्होंने एक दूसरे से बात की। Then they told Gandhi that they were ready to follow him to into jail. तब उन्होंने कहा कि वकीलों ने कहा कि वो गांधी जी के साथ जेल में जाने को तैयार है। Gandhi then divided the group into pair. Gandhi ji ने उस सभी ग्रुप को पेयर्स में जोड़ों में बांटा and fix the order in which each pair है वाज टू कोर्ट अरेस्ट, और किस किस तरीके से वो कोर्ट अरेस्ट करेंगे वो भी बताया। आफ्टर सेवरल डेज, बहुत दिनों के बाद, Gandhi was informed by the magistrate that his case has been dropped. और कुछ दिनों बाद कहा कि मजिस्ट्रेट ने कहा कि आपका केस ड्रॉप कर दिया जाता है, आपका केस खत्म कर दिया। For the first time in modern India civil disobedience was reformed. और पहली बार मॉडर्न इंडिया में असहयोग आंदोलन की जीत हुई। Gandhi and lawyers conducted an inquiry into the complaints of the peasants. Gandhi ji ने और वकीलों ने वो एक इंक्वायरी, एक जांच बिठाई जो कि केस, किसानों के अगेंस्ट थी, शिकायतें थी अबाउट, मतलब अगेंस्ट नहीं, सॉरी, किसानों की जो शिकायतें थी उनके अगेंस्ट एक इंक्वायरी बिठाई। About ten thousand peasants deposed, documents were collected, paper इकट्ठे किए गए। Gandhi was summoned by Sir Edward Gait, और सर एडवर्ड गेट ने उनको बुलाया गांधी जी को। द लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे वहाँ के, he met the lieutenant governor four times, और लेफ्टिनेंट गवर्नर से चार बार मिले। An official commission of inquiry was appointed, और एक इंक्वायरी कमीशन वहाँ पे बिठाया गया। Gandhi remained in Champaran initially for several months. Gandhi ji वहाँ पे सात महीनों के लिए चंपारण में रहे। Then came for several shorter visit, और बाद में भी छोटे छोटे विजिट्स के लिए कुछ दिनों के लिए आते रहे। The official inquiry assembled evidence against big planters, और ऑफिशियल इंक्वायरी बिठाई गई, सबूत इकट्ठे किए गए बड़े बड़े प्लांटर्स के अगेंस्ट, जो बड़े बड़े जिनके खेत थे। They agreed in principle to make refund to the peasant, वो मान गए सैद्धांतिक रूप पे, रूप से कि वो किसानों के पैसे वापस कर देंगे। Gandhi asked only fifty percent, Gandhi ने कहा चलो सिर्फ पचास परसेंट ही वापस कर दो। The representative of the planters offer to refund up to twenty five percent, उन्होंने कहा नहीं नहीं हम तो पच्चीस परसेंट ही वापस करेंगे। गांधी कहते चलो ठीक है, मान लिया। The deadlock was broken, तो ये एक डेडलॉक टूट गया और इसको उन्होंने क्या किया, कहा चलो कोई नहीं, बात खत्म करो, पच्चीस परसेंट वापस कर दो उनके पैसे जो आपने एक्स्ट्रा चार्ज किए हुए। Okay, Gandhi explained that the amount of the refund was less important, कहते हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कितना अमाउंट वापस किया जा रहा है, than the fact that the landlords have forced to given some money and their prestige, और कुछ पैसा उनको मजबूर किया गया कि वो जो लैंडलॉर्ड्स है अपना पैसा उनको, किसानों को कुछ पैसा तो दे रहे हैं, साथ में उनको इज्जत भी मिलेगी आप किसानों को, और उनकी अपनी इज्जत भी बरकरार रहेगी। The peasants now saw that he had rights, किसानों को अब लगने लगा कि अब उनके अधिकार हैं एंड उनको बचाने वाला कोई है। ही लर्न करेज, उनको हिम्मत आ गई। Event, events justified Gandhi ji position, इस घटनाओं ने गांधी जी की पोजीशन को जस्टिफाई किया। Within a few years of the British planters disabandoned their estates, और जितने भी ब्रिटिश प्लांटर्स हैं उन्होंने अपनी स्टेट्स को डिसअबंडन मतलब खत्म कर दिया। These now went back to peasants, और वो जो जगह थी वो किसानों को दोबारा मिलने लगी। indigo शेयर क्रॉपिंग डिसअपेयर्ड, और indigo की खेती धीरे धीरे शेयर क्रॉपिंग करना मतलब जो बांट की खेती करना था वो बंद हो गया। Gandhi wanted to do something To remove the cultural and social backwardness in the Champaran village. Gandhi ji जो रिमूव करना चाहते थे वहाँ पे जो कल्चर को लेके या सामाजिक या संस्कृति को लेके जो पिछड़ापन था चंपारण के गाँव में, वो दू-, उसको दूर करना चाहते थे। ही अपील्ड फॉर टीचर, उन्होंने टीचर्स की अपील के लिए अपील की कि टीचर्स लाओ जो उनको सिखाएँ। Two young disciples of Gandhi, Mahadev Desai and Narhari Parikh and their wives volunteered for work. और दो जो उनके, अ, गांधी जी के चेले कह सकते हैं हम उनके, ठीक है, और महादेव देसाई और नरहरि पारिख अपनी पत्नियों के साथ वॉलंटियर, वॉलंटरली वहाँ आगे काम करने के लिए। Several more came from Bombay, कुछ बॉम्बे से आए, कुछ पुणे से आए, कुछ other distant, distant parts of land, कुछ दूर दराज के बहुत से इलाकों से आए। Devdas Gandhi ji younger son, Gandhi ji का सबसे छोटा बेटा Devdas arrived from the ashram, आश्रम से भी आ गया। And so did Mrs Gandhi, और श-, उनकी श्रीमती गांधी मतलब उनकी पत्नी, गांधी जी की पत्नी भी वहाँ आ गई। Primary schools were open in six village, primary school खोले गए। Kasturba taught the ashram rules on personal cleanliness, cleanliness, personal cleanliness के लिए, ठीक है, अपने शरीर को साफ, साफ सफाई के लिए उन्होंने वहाँ आश्रम में नियम बनाए और कम्युनिटी सैनिटेशन, और कम्युनिटी सैनिटेशन पे जोर दिया। Health conditions were miserable, health condition बहुत ही ज़्यादा दयनीय स्थिति में थी, खराब थी मतलब। Gandhi got a doctor to volunteer for services for six month, Gandhi ने एक डॉक्टर के, की सेवाएँ ली छः महीने उनकी सेवा करने के लिए। थ्री मेडिसिन आर अवेलेबल, तीन मेडिसिन वहाँ अवेलेबल थी, castor oil, quinine and sulphur ointment. Gandhi notice the filthy state of the women's cloth, Gandhi ji ने नोटिस किया कि ग-, औरतों के कपड़ों की दशा ठीक नहीं है। One woman told Kasturba that she had only one sari, और एक औरत ने गांध-, कस्तूरबा को बताया कि उसके पास सिर्फ एक साड़ी है। During his long stay in Champaran, Gandhi ji के बहुत लंबे समय में चंपारण में रहने के वाले पीरियड में Gandhi kept a long distance, Gandhi ji ने एक दूरी बना के रखी, लॉन्ग डिस्टेंस वॉच ऑन आश्रम, अपने दूर रहते हुए भी आश्रम पे नज़र बनाए रखी। And sent regular instructions by mail, और मेल से चिट्ठी के द्वारा वो रेगुलर वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस भेज रहे थे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अगला पैराग्राफ है Champaran episode was a turning point in Gandhi's life. Gandhi ji की ज़िंदगी में ये चंपारण एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट है। It didn't begin as an act of defiance, ये एक कोई बड़ा डिफाइंस का एक्ट नहीं है। It grew out to an attempt to lessen the suffering of poor peasants, ये एक अ, अ, तरीका था, एक अटेम्प्ट थी, एक कोशिश थी गरीब किसानों की तकलीफों को दूर करने की, जो वो सफ़र कर रहे थे, सह रहे थे। Gandhi's politics was closely connected with the practical day to day problem of the millions. Gandhi ji की जो राजनीति थी वो लोगों की डे टू डे प्रॉब्लम को, लाखों लोगों की डे टू डे प्रॉब्लम्स को दूर करने से कनेक्टेड थी। He tried to mould a new free India who could stand on his own feet. वो ऐसा एक देश बनाना चाहते थे जो कि अपने पैरों पे खड़ा हो and thus make India free, और इस तरीके से वो देश को आज़ाद कराना चाहते थे। Gandhi was, Gandhi also taught his followers a lesson for self reliance. उन्होंने आत्मनिर्भर बनने के लिए भी उनको शिक्षा दी, उसका भी पाठ पढ़ाया उनको। Gandhi's lawyer friends thought that it it would be good idea. Gandhi ji के दोस्त, अ, किसान, अ, सॉरी, वकील दोस्तों ने बताया कि ये एक अच्छा idea for Charles Freer Andrew the English pacifist to stay in Champaran, की वो एक यहाँ पे चंपारण में रह रहे थे एंड हेल्प देम, और उनकी मदद कर रहे थे। Andrews was willing if Gandhi agreed. Andrew वहाँ रुकना चाहते थे यदि गांधी मान जाए, but Gandhi oppose it forcefully. और गांधी ने कहा कि ये नहीं, तुम नहीं, ये नहीं करोगे। The cause is just and you must rely upon yourself to win the battle. कहता अगर ये तुम्हारी, आप हमारी अपनी लड़ाई है और इसे हम खुद लड़ेंगे, ठीक है। Thus self reliance, Indian independence and help to share croppers were all bound together. और इस तरीके से आत्मनिर्भरता, इंडियन की आज़ादी, भारत की, की आज़ादी और शेयर क्रॉपर्स की मदद करना, ठीक है, वर बाउंड टुगेदर, वो एक दूसरे के साथ सारे जुड़े हुए थे, ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ ये समरी कंप्लीट होती है। आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। आप इसके आराम से नोट्स बना सकते हैं, ठीक है जी। ओके जी, डन।